आप सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कोई पढ़ाई से रिलेटेड information नहीं देने वाली हूँ, ना ही कोई स्कूल से रिलेटेड। मैं आपको एक ऐसे toy fair के बारे में बताने वाली हूँ जो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी से लेके सेकेंड ऑफ मार्च तक आपका चलेगा, चार दिन। ये जो आपका toy fair है, इसके अंदर आपको सबसे पहले REGISTRATION करना होगा अगर आप इसको देखना चाह रहे हैं। सो इंपॉर्टेंट बात है, एक ऐसा फेयर जो फर्स्ट टाइम हम फिजिकली अटेंड नहीं करेंगे बल्कि हम वर्चुअली इसके अंदर जाएंगे। वर्चुअली इन द सेंस हम फोन के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू, टीवी के थ्रू इसके, इसको हम देख सकते हैं, इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि मुझे एक वीडियो बनानी पड़ी आपके साथ ये चीज़ शेयर करने के लिए। सो वो इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप टीचर्स हैं और अगर आप किसी न किसी स्टूडेंट के पेरेंट्स हैं, राइट, सो सभी के लिए ये ओपन प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर हम इस toy fair के पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस toy fair को बनाने के पीछे के कुछ रीजंस हैं। नंबर वन, जो टॉय अपनी इंडस्ट्रीज है उसके अंदर बहुत कम टॉय ऐसे हैं जो हम इंडिया के अंदर ही बनाते हैं और उसको सेल करते हैं। बहुत सारे टॉयज हम अपने अदर कंट्रीज से अपने इंडिया के अंदर लेके आते हैं। सो, उससे क्या है, क्योंकि अदर कंट्री को हमारे कल्चर के बारे में, हमारी एजुकेशन जो अपना कल्चर है उसके बारे में इतनी नॉलेज नहीं है, वो अपने अकॉर्डिंग बना के हमें सेल करें और हम उसको इंजॉय कर किए जा रहे हैं, अपने बच्चों को दे रहे हैं। सो इससे हमें बेनिफिट क्या हो रहा है। सो हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं श्री narendra modi जी, उन्होंने आत्मनिर्भर भारत जो अभियान एक स्टार्ट किया है उसी के अंदर, उसी के तहत लगा लें आप, उन्होंने एक नई पहल शुरू की है। इसके अंदर वो ये कह रहे हैं जो अपने लोकल जो टॉयज होते थे, एक आम खिलौने, वो बहुत कुछ सिखाते थे, लेकिन आज के टाइम में वो कहीं पे देखने को नहीं मिलते। सो toy fair के पीछे के दो पर्पस हैं, उनमें से एक पर्पस यही है कि जो अपने लोकल जो बंदे हैं उनको एक आत्मनिर्भर होने का मौका मिले, वो ऐसे टॉय बिल्ड करें जो हमारे बच्चों के अंदर जो हमारे इंडिया का कल्चर है उसको डालें, उससे रिलेटेड उनके अंदर क्रिएटिविटी को बिल्ड करें। साथ ही बच्चों को क्यों पार्टिसिपेट करवा रहे हैं नंबर टू पे, क्योंकि बच्चे हैं वो खेल खेल में ही ज़्यादा सीखते हैं। एक्चुअली होता क्या है, हम जो टीचर्स लोग हैं हम बुकिश लैंग्वेज को बच्चों पे डालते हैं कि बुक में ये लिखा है, ठीक है, आप हैं, मैं है, मैं हूँ, या हम जैसे कई टीचर्स हैं, ठीक है, हम प्रैक्टिकल्स करवाते हैं, कुछ एक्टिविटी भी करवाते हैं, लेकिन हम क्या अपने हर एक या हम मैक्सिमम टॉपिक्स को एक खेल खेल में बच्चों को सिखा पाते हैं? नहीं सिखा पाते।
लेकिन इस नई चीज़ के थ्रू हम टीचर्स, स्टूडेंट्स, इवन पेरेंट्स जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं घर पे, वो लोग कुछ ऐसे क्रिएटिव वे में ऐसे छोटे छोटे टॉयज बना के अपने बच्चों की एजुकेशन में हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि रटा हुआ भूल जाते हैं, लेकिन करके खुद लर्निंग जो आपकी होती है वो डूइंग से, मीन्स आप करके अगर सीख रहे हैं तो वो हमारे ब्रेन में ज़्यादा टाइम तक रहता है। सो इसका सेकेंड बेनिफिट ये है। अब मैंने जैसे कि आपको पहले बताया कि इसके अंदर हमें REGISTRATION करना होगा। सो मैं आपको अगले वाले पार्ट में ये बताती हूँ कि इसके अंदर REGISTRATION कैसे करें, और हम रजिस्टर होने के बाद इसके अंदर सपोज हम खुद चाहते हैं कि हम अपना कोई टॉय का वीडियो बना के अपलोड करना चाहें तो उसको भी हम कैसे अपलोड करें। और ये जो प्लेटफॉर्म है ये सभी के लिए है, क्योंकि चाहे कोई टीचर है या कोई पेरेंट्स है, कभी ना कभी तो उसके अंदर एक बच्चा था जब वो छोटा था, वो जो पढ़ रहा था, या जैसे सपोज हम टीचर्स हैं या सपोज हम पेरेंट्स हैं, तो हम अपने बच्चों को कुछ सिखाना चाहते हैं। सो, हम अपने डे टू डे लाइफ में इतना बिजी हो गए हैं कि हम इन छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान ही नहीं देते। तो एक टाइप से हमारे लिए भी मौका है कि हमने कभी अपने स्टूडेंट टाइम में, है ना, कभी सोचा हो कि हम अगर इसको ऐसे करते या हमारे टीचर्स हमें ऐसे पढ़ाते, ये गेम करके पढ़ाते तो मुझे तो अच्छे से समझ में आ जाता। तो वो प्लेटफॉर्म भी है आप सबके पास कि आप इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। सो, मेरी सभी से रिक्वेस्ट है, ट्वेंटी फिफ्थ फेब इसकी लास्ट डेट है। इस लास्ट डेट तक ही आप इस toy fair के अंदर REGISTRATION कर सकते हैं और उसके बाद ट्वेंटी सेवेंथ फरवरी से लेके सेकेंड मार्च तक ये आपका वर्चुअली आपका मोड में होगा। ये जो आपका toy fair है आप इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सो, मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मैक्सिमम इसके अंदर पार्टिसिपेट करें। सो, अभी नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें REGISTRATION कैसे करते हैं। और सपोज आपने पार्टिसिपेश-, पार्टिसिपेशन के साथ में अगर आप अपना वीडियो भी अपलोड करना चाहे, चाहते हैं तो वो आप कैसे करेंगे। So thank you.
Government of India is organizing first ever India Toy Fair. SCERT Telangana is a proud partner of this prestigious event. All varieties of toys, scientific, educational, story-based, etc. will be showcased, which represents the skilled craftsmanship of our artisans from all over the country. Prime Minister will inaugurate this event on 27 February 2021, which will be on virtual mode till 2nd March 2021. Participate in the event in large numbers along with your children to experience the rich artistic culture of our country and get exposed to a great learning experience. Register at www.indiatoyfair.in.
हेलो एवरीवन, इस पार्ट में मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ कि कैसे हम इस इंडिया toy fair के अंदर अपना REGISTRATION करें। तो सबसे पहले आपको गूगल के अंदर www.theindiatoyfair.in टाइप करना है। तो आपके पास ये जो पीछे मेरी एक स्क्रीन चल रही है, ड्रैग कर रही हूँ मैं जिसको, ये आपकी विजिबल होगी। इसके अंदर आप <clears throat> थोड़ा इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो भी आपको INFORMATION लेनी है इसके बारे में। एक छोटा सा वीडियो क्लिप है जो मैंने अभी आपको दिखाया है। नेक्स्ट, इसमें जो की स्पीकर्स हैं जो उस टाइम पे जब ये फेयर चलेगा तो आपके साथ में डिस्कस करेंगे, अपने जो मैसेज है वो आप तक पहुंचाएँगे। इसे थोड़ा नीचे ड्रैग करेंगे। यस, आप यहाँ देखें, be part of India's first virtual toy fair, register now. आप इस पर क्लिक करना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास ये REGISTRATION के लिए एक, अ, पेज आएगा जिस पे हमें REGISTRATION करना है। नंबर वन, I am, इसमें तीन ही ऑप्शन दे रखे हैं। सो आप अगर बिजनेसमैन हैं या मीडिया रिप्रेजेंटेटिव हैं तो आप उन पे क्लिक करना। अदरवाइज अगर आप स्टूडेंट हैं, पेरेंट्स हैं, टीचर हैं तो आप जनरल विजिटर पे क्लिक करना। नेक्स्ट है फुल नेम के अंदर। तो फुल नेम में जो भी आपका नाम है, सपोज मेरा नाम रीना है तो मैंने टाइप किया रीना। नेक्स्ट आप मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप वो टाइप कर सकते हैं। अगर आपका इस मोबाइल नंबर पे व्हाट्सएप भी है, राइट, तो आप टिक करना WhatsApp number is the same पे। नेक्स्ट है ईमेल एड्रेस, जो भी आपका ईमेल एड्रेस है आप वो टाइप कर सकते हैं। नेक्स्ट है I am, I am not a robot, तो आप इस पे क्लिक करें। नेक्स्ट सबमिट के बटन पे आप क्लिक करें। तो जैसे आप सबमिट करेंगे आपके लिए आइकन आएगा थैंक यू फॉर रजिस्टरिंग, आप रजिस्टर हो चुके हो। इसके अलावा आपका अलग से कोई मैसेज नहीं आएगा आपके पास, राइट। अब इसके नेक्स्ट पार्ट में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि सपोज आपने REGISTRATION तो कर लिया है, लेकिन आप खुद का कोई टॉय है जिसपे आपने कोई वीडियो बनाई है, आप उसको भी पार्टिसिपेट करवाना चाहते हैं, मीन्स उस थ्रू, उसके थ्रू भी आप पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं इस toy fair के अंदर। सो उसके जो डायरेक्ट लिंक है आपको वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। अदरवाइज अगर आप माई जी ओ वी पे अगर आप रजिस्टर्ड हैं तो वहां पे भी जाके आप उस वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। लेकिन अभी कई स्टूडेंट्स ने मेरे को, अ, एक क्यूरी भेजी थी कि मैम वीडियो अपलोड कैसे करें, वो हो नहीं रही, तो मैं उसका भी आंसर आपको अपनी इस वीडियो में दूंगी। तो वेट अ मिनट। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप अगर खुद भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी वीडियो को कहीं पे अपलोड करना होगा और वहाँ से उसका लिंक लेना पड़ेगा। अब उस लिंक को कहाँ पेस्ट करना है, ये है अपना नेक्स्ट स्टेप। सो आप ये देखें, ये जो मेरा आइकन स्क्रीन पे ओपन हो रखा है, इसका डायरेक्ट ओपन करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी।
साथ ही आप अगर माई जी ओ वी पे आप अगर आप लॉगिन कर चुके हैं, अगर आप रजिस्टर्ड हैं पहले ऑलरेडी, तब भी आप इसमें डायरेक्ट जा सकते हैं। सो आप यहाँ देखें नीचे लॉगिन टू पार्टिसिपेट ये एक ऑप्शन आया है, इस पर आप क्लिक करना। जैसे आप क्लिक करेंगे इस पर, इसके ऊपर नीचे आया है ईमेल या मोबाइल नंबर, आप ईमेल एड्रेस से या मोबाइल नंबर से इस पर रजिस्टर्ड कर सकते हैं। सपोज मैं अपने मोबाइल नंबर से इस पर जाती हूँ, तो जो भी आप मोबाइल नंबर डालेंगे उसी के ऊपर आपका ओटीपी आएगा। उस ओटीपी की हेल्प से यस आप इसके अंदर एंटर कर सकते हैं। सपोज आपने अपना ओटीपी टाइप किया, आप ईमेल की हेल्प से भी जा सकते हैं। ईमेल एड्रेस में आप ईमेल एड्रेस डालें जो भी आपको डालना है। तो सपोज मैं इस पर रजिस्टर हो चुकी हूँ अपने फ़ोन के थ्रू। सो ये जो आइकन है आप इसमें थोड़ा नीचे जाना बच्चों, इसमें नीचे जाएंगे तो आपके पास यस क्लिक करना लॉगिन टू पार्टिसिपेट पे, तो एक ऑप्शन आएगा। मे बी अभी नेटवर्क में थोड़ी प्रॉब्लम है, यस this is. सो आप ये देखें ऑल कमेंट्स माई सजेशंस या माई सबमिशन, राइट। सो आप किस पे जाएंगे, आप जाएंगे ऑल कमेंट्स पे। जैसे आप जाएंगे तो आपका आएगा सबमिट टास्क, आप इस पे क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करेंगे आप इसके ऊपर जो भी आपने अपना टॉय बनाया है, राइट, कोई भी जो भी आपका टॉय है आप उसके बारे में यस आप चेक करें, उसके बारे में आप 500 वर्ड्स तक यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं। यहीं पे मेरा सजेशन है कि जो भी आपने वीडियो बनाया है उसका लिंक है वो आप यहाँ पेस्ट करें। सपोज मैंने कुछ अपना वीडियो सपोज बनाया है, मैंने अपलोड किया है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, तो वो मैंने उसका लिंक यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर आप उसका जो भी आपने टॉय बनाया है उसकी कोई, जैसे आपने उसको वर्किंग बताना चाहते हो, कंस्ट्रक्शन, उसका यूज़ बताना चाहते हो, उसका आपने पीडीएफ बनाया है या इमेज बनाया है, तो वो भी आप ऐड इमेज करके अटैच कर सकते हो। नेक्स्ट, जब आपका डिस्क्रिप्शन पूरा हो जाए, आपका फोटो अपलोड हो जाए, पीडीएफ अपलोड हो जाए, तो आप इसको सेव कर देना। जैसे ही आप इसको सेव करेंगे तो आप थोड़ा नीचे देखें, वो आपको दिखाएगा thank you for your submission, जो भी आपने सबमिशन किया वो, और साथ में फ्यूचर के लिए आपकी एक आईडी, आप प्लीज़ इस आईडी को अपना नोट कर लेना, क्योंकि जब ये फेयर लगेगा तो ये आईडी आपकी यूजफुल है उस टाइम के लिए। साथ ही आपने क्या रजिस्टर किया वो भी आपका, जैसे सपोज मैंने तो दो ही चीज़ डाली है, toy fair और जो अपना कोई एक वीडियो था मैंने उसका एक यहाँ पे क्या डाला है, लिंक पेस्ट किया है। ऐसे जो भी आप टाइप करेंगे अपने टॉय के बारे में वो पूरी डिस्क्रिप्शन आपके यहाँ पे आ जाएगी। सो इस मैनर में आप क्या है अपने पूरे कंप्लीट प्रोसेस को कर सकते हैं। सबसे पहले आपने REGISTRATION किया है, उसके बाद आपने पार्टिसिपेशन भी किया है। सो, मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मैक्सिमम आप पीपल्स, पीपल को बोलना कि वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करें। वो स्टूडेंट है, वो टीचर है, वो पेरेंट्स हैं, सभी इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्योंकि सभी को कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। So thanks a lot, bye everyone.